Hey everyone, this is Chandni Danani and I welcome you all to Magnet Brains Hindi, एक ऐसा चैनल जहां आपको मिलती है स्कूल एजुकेशन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। साथ ही साथ आपके जो स्कूल करिकुलम के टॉपिक्स हैं उसके अलावा अगर आप डिफरेंट कोर्सेज जैसे कि spoken English course, NTSC, Olympiad, IIT, NEET, SSC, you have JAB CAB, bank, other competitive exams, इन सब के बारे में अगर कुछ भी पढ़ना चाहते हो अगेन फ्री ऑफ कॉस्ट, बिना किसी रुकावट के अपने घर पे बैठकर, तो डेफिनेटली आप एक सही प्लेटफॉर्म पे हैं because magnet brains पे ये सारे जितने भी कोर्सेज हैं वो सब अवेलेबल हैं। अब अगर मैं आपसे कहूँ कि ये सारी चीज़ें एक प्रॉपर ऑर्डर में अरेंज्ड आपके सामने दे दी जाएंगी जिसमें आप सिर्फ क्लिक करेंगे और वीडियोस आपके सामने आ जाएंगे, तो डेफिनेटली आप बहुत खुश हो जाओगे, राइट? तो आपके लिए ये सही एक जो ऑप्शन है वो है in the form of website that is magnetbrains.com, जिसे विजिट कर कर आप सारे कोर्सेज को बहुत आसानी से एक्सेस और एक्सप्लोर कर सकते हो। Now what you have to do, like आपको कैसे वेबसाइट विजिट करना है, कैसे वीडियोस को एक्सेस करना है, सब बताऊंगी इन डिटेल बट इस वीडियो के अंत में। फिलहाल के लिए बात कर सकते हैं आज के टॉपिक की। तो आज हम बात करने वाले हैं glimpses of india के पार्ट टू यानी coorg की। तो देखिए, आपको पता होगा कि chapter number seven glimpses of India तीन स्टोरीज से बना हुआ है। Number one, a baker from Goa, जिसे हम पूरी तरीके से पढ़ चुके हैं। हमने उसका detail explanation, NCERT question, summary, complete chapter revision सब देख लिया है। बट अब बारी आती है इसके दूसरे पार्ट coorg की। और जो थर्ड स्टोरी है टी फ्रॉम आसाम, वो हम पढ़ेंगे जैसे ही हम coorg को अच्छे से पूरी तरीके से कंप्लीट कर चुके होंगे, ठीक है। तो सेकेंड पार्ट coorg जो है एक बहुत ही खूबसूरत सी जगह के बारे में है। एंड ऐसा कहा जाता है कि अगर आप ये विजिट करते हो जगह, वो भी सही समय पे, because यहाँ बारिश बहुत होती है, तो कुछ ही महीने होते हैं जब बारिश बहुत ही कंट्रोल्ड होती है and it is the perfect weather जब आप जाके विजिट कर सकते हो इस जगह को। आपको लगेगा कि आप एक स्वर्ग में जैसे आ गए, इतनी खूबसूरत ये जगह है, ठीक है। तो यहाँ के बारे में बहुत कुछ आपको पता चलेगा आज के टॉपिक में, क्योंकि coorg को बहुत ही बेहतरीन तरीके से लोकेश एब्रल यानी कि जो आपके ऑथर हैं उन्होंने बहुत डिटेल में डिस्क्राइब किया है, सारे इंपॉर्टेंट पॉइंटर्स को हाईलाइट किया है, इंक्लूड किया है। ऑल्सो जैसे ही हम इस चैप्टर को ख़त्म करते हैं ना, आपको आपके चैप्टर के एंड में जैसे जैसे स्टोरी खत्म होगी आपको उसके बाद एक बॉक्स दिया है जिसमें आप coorg कैसे जा सकते हो, लाइक रेलवे के through, airport like by air और बाय रोड, कितना किलोमीटर्स है, कैसे पहुंचते हैं, सब कुछ दिया हुआ है। तो वो पढ़ लीजिएगा, उसी पे बेस्ड एक क्वेश्चन भी आएगा आपके लिए एनसीईआरटी में। सो डेफिनेटली वो अगर पढ़ना चाहो तो पढ़ सकते हो, बट जो भी coorg चैप्टर से रिलेटेड है वो सब हम इंक्लूड करेंगे यहाँ पर, ताकि आप वही वही पढ़ के अपने एग्जाम के लिए जा पाओ। क्लियर? ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं इसके बेसिक से इंट्रोडक्शन से हमेशा की तरह, और फिर बात करेंगे पहले पहले पैराग्राफ की। So the story Coorg is written by Lokesh Abrol. Lokesh Abrol जो हैं ये ऑथर हैं इस पर्टिकुलर कहानी coorg के।
Coorg is coffee country famous for its rain forest and spices. तो यहाँ पर ना कॉफ़ी बहुत फेमस है और आप जब जाते हो ना Coorg, तो आपकी जो ये Coorg की जो हवा होती है ना उसमें भी आपको कॉफ़ी की एक फ्रेश सी, रिफ्रेशिंग सी खुशबू आएगी। इतने ज़्यादा कॉफ़ी एस्टेट्स हैं यहाँ पर, तो कॉफ़ी कंट्री है ये। दूसरी बात, ये रेन फॉरेस्ट और स्पाइसेस के लिए बड़ी फेमस है। कौन? Coorg। रेन फॉरेस्ट जो है ना ये Coorg का 30% हिस्सा बनाते हैं, तो आप समझ सकते हो कि ये बहुत ज़्यादा यहाँ पर पाए जाते हैं। साथ ही साथ यहाँ के मसाले, स्पाइसेस भी बड़े फेमस हैं, तो कॉफ़ी और स्पाइसेस बहुत फेमस हैं Coorg के। साथ ही साथ क्या है यहाँ पर बहुत ज़्यादा? Rain forest. क्लियर? चलिए इसी को अब हिंदी में देखते हैं। सो Coorg कहानी लोकेश अब्रोल ने लिखी है और Coorg एक कॉफ़ी देश है जो अपने वर्षावनों यानी कि जो रेन फॉरेस्ट हैं और मसालों के लिए बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है। क्लियर? चलिए अब स्टार्ट करेंगे इसका पहला पैराग्राफ जो कि आपके ऑथर आपको एक्सप्लेन कर रहे हैं कि कितनी खूबसूरत ये जगह है। Midway between Mysore and coastal town of Mangalore sits a piece of heaven that must have drifted from the kingdom of God. This land of rolling hills is inhabited by a proud race of martial men, beautiful women and wild creatures. अब ये जो पर्टिकुलर जगह है वो कहाँ है? मिडवे यानी कहीं बीच में पड़ती है ये जगह, मैसूर और कोस्टल टाउन ऑफ मैंगलोर के बीच। तो मैंगलोर और मैसूर के बीच कहीं में कहीं आता है क्या? Coorg। And it is what a piece of heaven. ऐसा लगता है कि ये स्वर्ग का एक टुकड़ा है। लाइक ऑब्वियसली स्वर्ग किसी ने देखा नहीं है, आई डोंट नो किसी की इच्छा भी है कि नहीं देखने की। तो जो स्वर्ग है वो डेफिनेटली माना जाता है कि बड़ी सुंदर जगह है बिकॉज वहाँ भगवान रहते हैं, ठीक है। तो ऐसा लगता है जैसे कि वहीं का एक टुकड़ा Coorg के रूप में यहाँ पर धरती पे मौजूद है, बिकॉज ये इतना बेहद खूबसूरत है Coorg, जहाँ आपको लगता है कि हम जैसे स्वर्ग में आ गए हों, ठीक है। That must have drifted from the kingdom of God. Drifted का मतलब होता है कि भाई ऐसी बस आ गया, ठीक है। जैसे कि यहाँ हम बात करें तो जैसे हवा के साथ कोई चीज़ जैसे नहीं बह के आ जाती है तो हम बोलते हैं कि वो एयर के साथ ड्रिफ्ट होके आ जाई, आ गई है, ठीक है। वैसे ही ऐसा माना जाता है कि जैसे कि स्वर्ग का एक टुकड़ा जो है वो ऐसे ही आ गया होगा धरती पे और वो Coorg कहलाता है। तो अगर आपको ऐसे हेवन टाइप की कोई जगह देखनी है, अम, अर्थ प्लैनेट पे, तो डेफिनेटली Coorg उनमें से एक है, जो कि ऐसा लगता है कि भगवान के ही घर से सीधा-सीधा एक अंश जो है वो आ गया हो। This land of rolling hills is inhabited by proud race of martial men, beautiful women and wildlife creatures. तो ये जो दिया हुआ है कि ये लैंड ऑफ रोलिंग हिल्स है, तो देखिए यहाँ पे ना बहुत सारी हिल्स आपको देखने को मिलती हैं, ठीक है। और ये ऐसी होती है जैसे ये नीचे तरफ जा रही है, देन वहां पे भी नीचे की तरफ जा रही है, यानी कि ऐसे ढलान टाइप की हिल्स होती हैं, इसीलिए कहा गया है रोलिंग हिल्स, ठीक है। तो ये जो है जगह कैसी है कि हर जगह आपको हिल्स ही हिल्स दिखेंगी, वो भी ऐसी नॉर्मल हिल्स नहीं दिखेंगी आपको, ऐसे रोल करते हुए यानी ढलान वाली हिल्स जो है, स्लोपी हिल्स दिखने वाली है। अब यहाँ पर कौन लोग रहते हैं? इनहिबिटेड का मतलब यहाँ के रहवासी कौन है। तो यहाँ आपको मिलेंगे proud race of martial man, यानी आपको यहाँ बहुत सैनिक मिलेंगे, बहुत ही ज़्यादा यू नो स्ट्रॉन्ग और बहादुर लोगों से मिलने का मौका मिलेगा आपको यहाँ पे।
This place has beautiful women, बहुत ही सुंदर महिलाएं हैं यहाँ पर, एंड वाइल्ड क्रीचर्स, और वाइल्ड लाइफ भी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है यहाँ की, बिकॉज यहाँ पर कई अलग अलग क्रीचर्स आपको देखने को मिल जाते हैं। सो ओवरऑल एक ऐसी जगह है जिसे देखकर भी आपको लगेगा कि बहुत ज़्यादा खूबसूरत है। दूसरी बात, यहाँ पर जो लोग हैं वो भी बहुत जाने जाते हैं, बिकॉज यहाँ के जो मेन हैं they are very you know strong, very brave, बहुत ज़्यादा बहादुर हैं यहाँ के लोग। साथ ही साथ जो महिलाएं हैं यहाँ की वो बहुत खूबसूरत हैं, और यहाँ के जो क्रीचर्स हैं, वाइल्ड लाइफ क्रीचर्स, वो भी बहुत सारे और बहुत वेराइटी के होते हैं जो आप यहाँ पर देख सकते हो अगर आप कभी Coorg विजिट करते हैं। क्लियर? चलिए फटाफट से वर्ड्स का मीनिंग देखते हैं। ड्रिफ्टेड फ्रॉम का मतलब है been carried along gently by air, यानी हवा के साथ बिल्कुल ऐसे बस बहते हुए आ गया हो, जैसे ये आ, स्वर्ग का टुकड़ा ऐसा लगता है इस जगह पे जब आप जाते हो। सो, हवा द्वारा धीरे से साथ ले जाया गया, उसे कहा जाता है ड्रिफ्टेड फ्रॉम। मार्शल का मतलब है having to do with war, जो युद्ध से रिलेटेड होता है, जो सैनिक होते हैं वो सब मार्शल के अंतर्गत आते हैं। क्लियर? ओके, चलिए अब इसी को हिंदी में देखते हैं। मैसूर और तटीय शहर यानी कि कोस्टल टाउन मैंगलोर के बीच में स्वर्ग का एक टुकड़ा है जो अवश्य ही भगवान के राज्य से आया है। रोलिंग पहाड़ियों की यह भूमि में सैनिक पुरुष, सुंदर महिलाएं और जंगली जीव जैसे गौरवशाली लोग निवास करते हैं। तो ये बड़े प्राउड लोग हैं, ठीक है। प्राउड का मतलब घमंडी नहीं है, मतलब उन्हें गर्व है अपने ऊपर। इतने बेहतरीन लोग हैं यहाँ पर। और यहाँ पर ऐसा है कि मेहमान नवाजी के लिए भी बहुत जाना जाता है Coorg, क्योंकि यहाँ के लोग बड़े वेलकमिंग होते हैं। जैसे कोई टूरिस्ट आता है, कोई विजिटर आता है, पर्यटक आते हैं, तो ये लोग बहुत ही वेलकमिंग होते हैं। ऐसे नहीं होते हमारी जगह पे आए तो हम क्या करें, तो रोज़ का है, नहीं नहीं नहीं, दे आर वेरी वेलकमिंग। वो आपसे बात करेंगे, आपको कहानियाँ बताएंगे अपनी युद्ध की और जो कुछ भी उनको पता है। क्लियर? ओके, आगे बढ़ते हैं। Coorg or Kodagu, the smallest district of Karnataka, is some is home to evergreen rainforest, spices and coffee plantations. तो Coorg का एक और नाम है कोडागू, प्लीज ध्यान में रखिएगा। ये कर्नाटका की सबसे छोटी डिस्ट्रिक्ट है। कर्नाटका का सबसे छोटा जिला जो है ना वो है कोडागू या Coorg. और ये घर है, किसका घर है ये? एवरग्रीन रेन फॉरेस्ट का, स्पाइसेस का और कॉफ़ी प्लांटेशंस का। यहाँ आपको बहुत सारे एवरग्रीन रेन फॉरेस्ट, बहुत सारे कॉफ़ी प्लांटेशंस और बहुत सारे स्पाइसेस मिल जाएंगे। तो ऐसा लगता है कि जैसे इन तीनों चीज़ों का ये घर हो, क्या Coorg या Kodagu. Evergreen rain forest cover 30% of this district. इस पर्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट Coorg का 30% हिस्सा भरा पड़ा है एवरग्रीन रेन फॉरेस्ट से। तो यहाँ आप जाएंगे आपको बहुत एवरग्रीन रेन फॉरेस्ट देखने को मिलेंगे, because 30% of this district is covered by, पूरा घिरा हुआ है किससे? एवरग्रीन रेन फॉरेस्ट से। ड्यूरिंग द मॉनसून्स, मॉनसून क्या होता है? बारिश का समय, वर्षा ऋतु जो होती है वो मॉनसून है। It pours enough to keep many visitors away. Coorg में इतनी बारिश होती है बारिश के मौसम में कि यहाँ पर्यटक नहीं आते हैं उन दिनों में, ठीक है। यानी बारिश इतनी होती है कि coorg कामयाब हो जाता है अपने से विजिटर्स को दूर रखने में, बिकॉज ऑब्वियसली विजिटर्स क्यों आएंगे इस जगह को घूमने के लिए, बारिश में हैवी रेनफॉल में कैसे घूम पाओगे, राइट। तो इसीलिए बहुत कम विजिटर्स आते हैं यहाँ पर जब मानसून सीजन होता है। The season of joy commences from September and continues till March. But जो एक जॉय यानी खुशी का जो मौसम होता है ना, वो कब स्टार्ट होता है? कमेंस मतलब स्टार्ट होता है सितंबर से लेकर स्टार्ट होता है और मार्च तक चलता है। यानी सितंबर से मार्च के बीच अगर आप coorg घूमने जाते हो तो आपने राइट डिसीजन लिया है, बिकॉज यही सबसे बेस्ट टाइम होता है coorg को विजिट करने का। क्यों? Because the weather is perfect, यानी वेदर बिल्कुल बढ़िया होता है यहाँ का, एकदम बिल्कुल सही वेदर होता है, मौसम होता है जब आप यहाँ पर घूमने जाओ coorg में, with some showers thrown in for good measure. और थोड़ी बहुत बारिश होती है जो ज़रूरी भी है, अच्छा रहता है उतनी बारिश होना, तो थोड़ी बहुत बारिश होती है इन महीनों में जो कि आप सह कर, सहन कर सकते हो, लाइक बहुत हैवी रेनफॉल नहीं है, और इसीलिए बेस्ट टाइम होता है सितंबर से मार्च। तो क्या चीज़ें जो ध्यान में रखनी है, coorg का दूसरा नाम है कोडागू, ये कर्नाटका का सबसे छोटा जिला, सबसे छोटी डिस्ट्रिक्ट है। यहाँ पर आपको सबसे ज्यादा evergreen rain forest, spices, coffee plantations मिलेंगे। एवरग्रीन रेन फॉरेस्ट यहाँ का 30% हिस्सा कवर करता है। साथ ही साथ बारिश के मौसम में यहाँ बहुत तेज बारिश होती है, इसीलिए यहाँ पर्यटक इतने आ नहीं पाते। बट जो सबसे सही मौसम होता है, जो एक खुशी का मौसम होता है, वो होता है सितंबर से लेके मार्च तक, जब यहाँ लोग विजिट कर सकते हैं, क्योंकि वेदर होता है बिल्कुल बढ़िया, परफेक्ट, घूमने लायक, थोड़ी बहुत बारिश होती है जो कि अच्छी बात है। क्लियर? चलिए अब देखते हैं इसी का हिंदी। सो कर्नाटक का सबसे छोटा जिला coorg या कोडागू सदाबहार वर्षावनों यानी एवरग्रीन रेन फॉरेस्ट, मसालों यानी स्पाइसेस और कॉफी के बगानों यानी कॉफी प्लांटेशंस का घर है। इस जिले का 30% हिस्सा सदाबहार वर्षावनों से बना हुआ है। वर्षा ऋतु के दौरान यहाँ कई पर्यटकों को दूर रखने के लिए पर्याप्त वर्षा होती है। आनंद का मौसम सितंबर से शुरू होता है और मार्च तक जारी रहता है। मौसम खुशनुमा होता है और कुछ बारिश होती है जो इसे सार्थक बनाती है। तो यहाँ पर जो परफेक्ट टाइम है घूमने जाने का वो सितंबर से मार्च है। अ, बारिश भी बिल्कुल थोड़ी बहुत होती है जो सही है, जो सार्थक बनाती है आपका आना, और ये सारी चीज़ें जो है आपको ध्यान में रखनी है। तो यहाँ मैं हाईलाइट कर देती हूँ, अगर आप कहीं पे भी, अ, स्किप कर दो तो। तो सबसे छोटी डिस्ट्रिक्ट है, सबसे छोटा जिला है ये, नाम कोडागू भी है इसका। यहाँ एवरग्रीन रेन फॉरेस्ट 30% इसका कवर करते हैं। साथ ही साथ यहाँ बारिश बहुत ज़्यादा होती है, इसीलिए बेस्ट टाइम है आप सितंबर से लेकर मार्च तक के बीच में घूमने जाओ। डन? ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं।
सो नेक्स्ट पैराग्राफ में लिखा है the air breathes of invigorating coffee, coffee estates and colonial bungalows stand tucked under tree canopies in prime corners. इसका मतलब क्या है? तो जो एयर है breathes of invigorating coffee. What is invigorating? Refreshing, ठीक है। तो कॉफी हम पीते हैं तो हमारी नींद उड़ जाती है, और कॉफी जिसको पसंद है, जो कॉफी लवर्स हैं, उनको कॉफी की खुशबू बड़ी पसंद होती होगी, ठीक है। मतलब वो एक अलग ही फ्रेश खुशबू होती है, राइट। तो वही चीज़ है कि यहाँ कॉफ़ी प्लांटेशन इतने ज़्यादा हैं कि आप Coorg अगर जाते हैं तो आपको कॉफ़ी की खुशबू अलग ही हवा में महसूस होगी, इतनी ज़्यादा कॉफ़ी यहाँ पर एस्टेट्स हैं। Coffee estates and colonial bungalows, जो ब्रिटिश स्टाइल के घर होते हैं ना, उन्हें कॉलोनियल बंगलोज कहा गया है। तो कॉफ़ी का पूरा बागान और कॉलोनियल बंगलोज जो हैं वो आपको देखने को मिल जाते हैं under tree canopies in prime corners. मतलब Coorg के जो बेस्ट कॉर्नर्स हैं, बेस्ट प्लेसेस हैं, हम कह, कह दें इसको, प्राइम का मतलब होता है द बेस्ट, ठीक है। तो वहां पर जो पेड़ हैं इतने बड़े-बड़े होते हैं पेड़, और उनकी जो कैनपी है, यानी कि कैसे बोलूं, जो ये पूरा पेड़ नहीं बनता, जैसे ये पेड़ है तो ये जो बनता है ना, इसे कैनपी कहते हैं। तो ये बहुत ज़्यादा फैला होता है और वहीं आपको बहुत सारे कॉफ़ी एस्टेट्स उसके नीचे और ब्रिटिश स्टाइल बंगलोज यानी कॉलोनियल बंगलोज देखने को मिल जाएंगे। The fiercely independent people of Coorg are possibly of Greek and Arabic descent. ये नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कंटिन्यू होगा आगे की स्लाइड में, ठीक है। ये माना जाता है कि यहाँ के लोग हैं बहुत ही ज़्यादा आत्मनिर्भर, ठीक है, सेल्फ डिपेंडेंट है ये और इंडिपेंडेंट है, किसी पे निर्भर नहीं है ये, और they are very fierce, like बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग ब्रेव लोग हैं यहाँ के। और ऐसा माना जाता है ये लोग या तो एक ग्रीक वंश के हैं या अरबिक वंश के हैं। अब इसका प्रूफ है कि ग्रीक क्यों कहा जाता है, अरबिक क्यों कहा जाता है, ठीक है। तो सबसे पहले पढ़ेंगे ग्रीक वाली story. As one story goes, a part of Alexander's army moved south along the coast and settled here when return became impractical. यानी कि यहाँ पर एक स्टोरी ये है कि जब अलेक्जेंडर की जो आर्मी है वो एक बार क्या हुआ ना, उनकी आर्मी का कुछ हिस्सा साउथ की तरफ चला गया और ये लोग यहाँ पहुंच गए। अब यहाँ से वापस लौटना इनके लिए संभव नहीं हो पाया, तब ये लोग क्या कर गए ना, ये लोग यहीं पे सेटल हो गए। अब सेटल होने के बाद क्या हुआ वो बात बताऊंगी आपको आगे की स्लाइड में, पहले इसमें वर्ड्स का मीनिंग देखते हैं और हिंदी देखते हैं। सो इन्विगोरेटिंग का मतलब है making one feel strong, healthy and full of energy, like energizing, vitalizing, revitalizing, ऐसा वर्ड होगा। सो, बहुत ही ज्यादा स्फूर्तिदायक खुशबू जो है वो आपको हवा में मिलेगी, किसकी? कॉफी की। Canopies are roof like coverings that form shelters, यानी कि रूफ जैसी कवरिंग हो जाती है ट्री की, ठीक है, पेड़ों की कवरिंग बन जाती है, दैट इज मंडपकार आच्छादन, यानी कि एक शेल्टर। प्राइम यहाँ पर मतलब है प्राइम का बेस्ट, लाइक दी बेस्ट, तो सबसे मुख्य जो यहाँ के, अ, जगह हैं वहां आपको कॉफी एस्टेट और कॉलोनियल बंगलोज मिलते हैं। क्लियर? ओके, चलिए अब इसी को हिंदी में देखते हैं।
हवा स्फूर्तिदायक कॉफी की मजबूत खुशबू से भर जाती है और कॉफी के बागान और औपनिवेशिक बंगले यानी कि कॉलोनियल बंगलोज मुख्य कोनों में पेड़ की छतरियों के नीचे टिके हुए हैं। Coorg के कट्टर स्वतंत्र लोग संभवतः ग्रीक या अरबी मूल के हैं, या तो ये ग्रीक वंश से आते हैं या फिर ये अरबी मूल से आते हैं। एक कहानी के अनुसार सिकंदर की सेना का एक हिस्सा तट के साथ दक्षिण की ओर चला गया और वापसी असंभव हो जाने पर यहाँ बस गया। तो अलेक्जेंडर आर्मी का एक हिस्सा जो है साउथ तरफ आया और यहाँ पर ये लोग रहे। अब इसके बाद क्या हुआ ना, इनका वापस लौटना असंभव हो गया, वो जो भी कारण रहा हो। अब इस चक्कर में ये क्या हुआ भाई, यहीं पे बस गए। अब बसने के बाद क्या हुआ, These people married amongst the locals and their culture is apparent in the martial traditions, marriage and religious rites, which are distinct from the Hindu mainstream. अब हुआ क्या कि ये लोग यहीं सेटल हो गए, तो यहाँ के जो लोकल्स हैं यानी यहाँ के जो आ, लोग होंगे Coorg के नॉर्मल लोग, उन लोगों से या अलेक्जेंडर आर्मी की जो लोग यहाँ बस चुके थे उन्होंने शादी कर ली, ठीक है। अब इनकी जब शादी हुई यहाँ पर तो अब इनके ट्रेडिशंस जो हैं वो थोड़े-थोड़े यहाँ देखने को मिलते हैं, यानी कि जो ग्रीक ट्रेडिशंस होते हैं वो यहाँ के मार्शल ट्रेडिशंस यानी जो भी युद्ध का ट्रेडिशन होता है, मैरिज यहाँ के शादी में जो भी ट्रेडिशंस फॉलो होते हैं, और रिलीजियस राइट्स जो होते हैं, जो भी रिलीजियस you know क्या बोलूँ राइट्स का मतलब होता है जो भी परंपराएं वगैरह होती हैं, ठीक है, जो भी रिचुअल्स होते हैं, उन सब में देखने को मिलता है एक ग्रीक टच, यानी जो ग्रीक्स जैसे फॉलो करते हैं ना वैसा ही सब यहाँ पे देखने को मिलता है। इसीलिए कहा जाता है ग्रीक जो डिसेंट है, एक वंश है, ठीक है। और ये चीज जो है ना वो हिंदू मेन स्ट्रीम से बहुत हटके है, यानी बाकी जगहों पे जो हिंदू जो मेन फॉलो करते हैं ना ट्रेडिशंस वगैरह, उससे बहुत विपरीत है, ये बहुत ही अलग है। क्या ट्रेडिशंस जो कि यहाँ के लोग फॉलो करते हैं और जो कि बहुत मैच करता है with the Greek traditions. Clear? The theory of Arab origin draws support from the long black coat with the embroidered waist belt worn by the Kodavas. अब होता क्या है कि भाई एक तो ग्रीक डिसेंट है, बट यहाँ पे सिर्फ ग्रीक डिसेंट नहीं है, यहाँ पे अरेबिक डिसेंट भी देखने को मिलता है, क्योंकि यहाँ के लोग ना एक ड्रेस पहनते हैं जो कि बहुत ही बड़ा सा ब्लैक कलर का कोट होता है और एक वेस्ट पे कमर पे एक बेल्ट होती है जिसमें कढ़ाई की होती है जो एम्ब्रॉयडर्ड होती है। और ये बेल्ट कौन पहनते हैं? कुड़वस। कुड़वस कौन है? कुर्गी, यानी कि Coorg के लोग। नोन एज कूपिया। मैंने आपको बेकर फ्रॉम गोवा में कई बार कहा था कि भाई वहां पर कबाई को मत भूल जाना, क्योंकि आगे जाके फिर कपड़ों की बात होने वाली है। जो कूपिया और कूफिया आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। तो कबाई, बेकर फ्रॉम गोवा, और यहां पर बात किसकी हो रही है? कूपिया और फिर कूफिया की, ठीक है। तो कूपिया क्या है? वो ड्रेस जो Coorg के लोग पहनते हैं, और ये बहुत ज्यादा मैच करती है, रिसेंबल करती है कूफिया को, जो कि अरब्स और कुर्ड्स लोग जो होते हैं वो पहनते हैं, ठीक है। तो अरेबिक डिसेंट कहां से आता है? इस ड्रेस से, जिसे कहा जाता है कूपिया, कहां पर?
Coorg में, और इसे कूफिया कहा जाता है अरब में, ठीक है। इस तरह की ड्रेस दिखती है, एक लॉन्ग ब्लैक कलर का कोट होता है, बहुत ही लॉन्ग, और उस पर वेस्ट पे एक बेल्ट होता है ज्यादातर, जो कि एम्ब्रॉयडरी किया हुआ होता है, जिसपे कढ़ाई की होती है। क्लियर? ओके, चलिए वर्ड्स का मीनिंग देख लेते हैं। पहला वर्ड है अपेरेंट। अपेरेंट का मतलब होता है कि बहुत ही साफ साफ दिखाई दे रहा है, लाइक ऑब्वियस, that is स्पष्ट रूप से कोई चीज होती है तो उसे अपेरेंट कहते हैं। राइट्स का मतलब है यस, रीति रिवाज is the word. So social custom practice और कन्वेंशनल एक्ट, जो भी रीति रिवाज होते हैं इनके, कौन से वाले भाई, रिलीजियस राइट्स, जो भी भगवान रिलेटेड, रिलीजियस रिलेटेड रीति रिवाज होते हैं वो बहुत अलग है इनके हिंदू मेन स्ट्रीम से, और किसकी तरह दिखते हैं, बहुत ही ज्यादा ग्रीक टाइप के टच वाले हैं। क्लियर? ओके, नेक्स्ट वर्ड क्या है, mainstream. Mainstream is a tradition which most people follow, जो अक्सर ज्यादातर लोग फॉलो करते हैं उसको मेन स्ट्रीम कहते हैं। सो एक परंपरा जिसका ज्यादातर लोग पालन करते हैं। नेक्स्ट वर्ड है एम्ब्रॉयडर्ड, जिसका मतलब है decorated with pattern sewn on with thread, यानी धागे की मदद से जो डिजाइन बनाई जाती है ना, कढ़ाई की जाती है, तो कढ़ाईदार को क्या कहते हैं, एम्ब्रॉयडर्ड। क्लियर? चलिए अब इसी को हिंदी में देखते हैं। इन लोगों ने स्थानीय लोग, अब इन लोग कौन हैं, अलेक्जेंडर आर्मी का पार्ट जो कि यहाँ पर रह चुका था, इन लोगों ने स्थानीय लोगों से शादी की और उनकी संस्कृति मार्शल परंपराओं, विवाह और धार्मिक संस्कारों में बहुत बहुत स्पष्ट है, जो हिंदू मुख्य धारा से काफी अलग है। तो इसीलिए कहा जाता है ग्रीक डिसेंट। ये क्वेश्चन ध्यान में रखना है, बहुत बार पूछा जाता है, ठीक है। तो ग्रीक डिसेंट डन। अब अरबिक डिसेंट पे आते हैं। अरब मूल का सिद्धांत कुड़ावस द्वारा पहनी जाने वाली कढ़ाईदार कमर बेल्ट के साथ लंबे वाले कोट के समर्थन प्राप्त करता है। यह कूपिया के रूप में जाना जाता है। तो जो Coorg के लोग ड्रेस पहनते हैं उसे कूपिया कहते हैं, एंड यह अरबों और कुर्दों द्वारा पहने जाने वाले कूफिया जैसा दिखता है। तो कूफिया से मैच करने वाली ड्रेस क्या है, कूपिया, जो कि Coorg में पहनी जाती है, और इसीलिए ये अरबिक डिसेंट को सपोर्ट करता है। डन है? ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। Coorgi homes have a tradition of hospitality. भाई Coorg के जो लोग हैं ना, ये मेहमान नवाजी के लिए बहुत जाने जाते हैं। इनका एक अलग ही you know लोगों को welcome करने का तरीका है, बहुत स्वीट होते हैं ये, तो हॉस्पिटैलिटी मेहमान नवाजी के लिए बहुत ज़्यादा जाने जाते हैं। And they are more than willing to recount numerous tales of valor related to their sons and fathers. और अगर आप कभी इनके पास जाएं तो ये हमेशा ही इच्छुक रहते हैं किस चीज़ को करने के लिए कि ये बार-बार जो हैं, जो भी इनके बेटे या इनके पिताजी से रिलेटेड जो युद्ध की बहादुरी की कहानी है वो बताने के लिए हमेशा बहुत बहुत इच्छुक रहते हैं। तो अगर आप कभी भी जाएं तो ये हमेशा तैयार रहेंगे वो कहानियों को दोहराने के लिए। The Coorg Regiment is one of the most decorated in the Indian Army and the first chief of Indian Army, General Cariappa, was a Coorgi. Even Indian Army में जो Coorg रेजिमेंट है ना, वो One of the most decorated है। अब यहाँ पर मोस्ट डेकोरेटेड का मतलब होता है बहुत ज़्यादा यहाँ पर इन लोगों ने मेडल्स वगैरह जीते हैं, ठीक है। तो बहुत सारे पुरस्कार मिले हैं Coorg रेजिमेंट को, यानी जितनी भी रेजिमेंट्स हैं जिनको बहुत बहुत ज़्यादा बहादुरी के लिए पुरस्कृत किया गया है उनमें से एक Coorg रेजिमेंट है। तो आपको समझ आ गया होगा कि कितने बहादुर हैं यहाँ के लोग। साथ ही साथ इंडियन आर्मी के पहले चीफ जो थे ना, जिनका नाम था जनरल करियप्पा, ठीक है, सी एम करियप्पा नाम इनका पूरा। तो जनरल करियप्पा जो हैं ये भी कुर्गी थे और ये इंडियन आर्मी के क्या थे, पहले चीफ थे। Even now, Kodavas are the only people in India permitted to carry firearms without a license. Even पूरे इंडिया में सिर्फ कुर्गी लोग हैं जिन्हें आज भी बिना लाइसेंस के जो भी गन वगैरह होती है या जो भी चीज़ें होती हैं जो फायर आर्म्स के अंतर्गत आती हैं वो सब रखना अलाउड है, इनको कोई लाइसेंस की ज़रूरत नहीं होती। ऐसा क्यों? क्योंकि इन लोगों ने हमेशा बहादुरी दिखाई है, साथ ही साथ कभी भी गलत उपयोग नहीं किया है इन चीज़ों का। तो इनकी बहादुरी को ध्यान में रखते हुए इन्हें उस एक्ट से बाहर रखा था जहां लाइसेंस रखना कंपल्सरी है। क्लियर? ओके, चलिए अब ये फटाफट से मीनिंग्स देखते हैं। टेल्स का मतलब क्या होता है? टी ए एल ई है, टी ए I L नहीं है। टी ए I L वाला टेल is पूंछ और टी ए एल ई का मतलब होता है कहानी, ठीक है। So tales of valour is stories of courage and bravery usually in war. युद्ध में जो भी करेज, वीरता, बहादुरी की कहानी होती है उन्हें कहा जाता है tales of valour, that is वीरता के किस्से। दूसरा आता है मोस्ट डेकोरेटेड। यहां मोस्ट डेकोरेटेड का मतलब है having received the maximum number of awards for bravery in war. युद्ध में बहादुरी दिखाने के लिए सबसे ज्यादा पुरस्कार मिले हो अगर, तो मोस्टली डेकोरेटेड या मोस्ट डेकोरेटेड कहते हैं। सो, बहादुरी के लिए अधिक संख्या में पुरस्कार मिले हैं किसको? Coorg रेजिमेंट को। That is what is जो आपको यहाँ पे प्रूव करता है कि कितने यहाँ के लोग बहादुर हैं। डन। नेक्स्ट वर्ड आ जाते हैं हम, कुडवस क्या है? So Kodavas is an aboriginal people of the mountainous region of Coorg in southern India. तो इंडिया के साउथ पार्ट में Coorg पड़ता है, तो वहां के लोगों को कुडवस कहा जाता है। सो, दक्षिणी भारत में Coorg के पहाड़ी क्षेत्र के एक आदिवासी लोग। नेक्स्ट है फायर आर्म्स, राइफल, पिस्टल और अदर पोर्टेबल गन। जो भी आग्नेय क्षेत्र शस्त्र होते हैं, वो कोई राइफल हो, वो पिस्टल हो, वो गन हो, वो सब बिना लाइसेंस के रखने के लिए इनको अलाउड है। क्लियर? ओके। कुर्गी घरों में आतिथ्य सत्कार यानी कि बहुत ही ज्यादा मेहमान नवाजी, अतिथि का सत्कार, उसे हॉस्पिटैलिटी कहते हैं, की परंपरा है और वे अपने पुत्रों और पिताओं से संबंधित कई वीरता के किस्से सुनाने के हमेशा इच्छुक रहते हैं। भारतीय सेना में Coorg रेजिमेंट को बहादुरी के लिए अधिकतम संख्या में पुरस्कार मिले हैं। लाइक सबसे ज्यादा इनको नहीं मिले हैं, जिनको सबसे ज्यादा मिले उनमें से एक Coorg रेजिमेंट है। और भारतीय सेना के पहले प्रमुख जनरल कौन थे? करियप्पा, जो कि एक कुर्गी थे। अब भी कुडवस भारत में एकमात्र ऐसे लोग हैं जिन्हें बिना लाइसेंस के आग्नेय शस्त्र यानी कि जो भी पिस्टल, राइफल वगैरह है रखने की अनुमति है, पर इनको लाइसेंस की जरूरत नहीं है। डन? ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं।
The river Kaveri obtains its water from the hills and forests of Coorg. तो यहाँ पर एक नदी है कावेरी नदी, जिसमें पानी कहाँ से आता है? It obtains its water from the hills and forest of Coorg. यानी Coorg के जो हिल्स हैं, पहाड़ियाँ हैं, जो जंगल हैं, वहाँ से पानी प्राप्त होता है कावेरी नदी को। Mahseer a large fresh water fish. Mahseer एक मछली है, बहुत ही बड़ी साफ पानी फ्रेश वाटर में पाए जाने वाली मछली होती है, जो Coorg में आपको अधिकतम संख्या में मिल जाएगी। It is found abound in these waters. यानी अबाउंड का मतलब होता है बहुत ज्यादा नंबर में, इन लार्ज नंबर, ठीक है। तो बहुत ज्यादा महासीर जो मछली है वो आपको यहाँ पर मिल जाएगी यहाँ के पानी में। Kingfishers dive for their catch. Kingfisher क्या है? एक पक्षी है, ठीक है, जो कि फिश वगैरह खाता है। तो किंगफिशर जो है वो आपको दिख जाएगी यहाँ पर, जो अपने कैच यानी कि मछली पकड़ने के लिए डाइव मार रही है, यानी पानी के ऊपर से ऊपर से मछली उठाते हुए जा रही है। While squirrels and langur, squirrels गिलहरी, लंगूर एक तरीके की मंकी प्रजाति। So langurs drop partially eaten fruit for the mischief of enjoying the splash and the ripple effect in the clear water. और यहाँ के जो वाइल्ड लाइफ क्रीचर्स हैं बड़े फनी हैं, बड़े मस्तीखोर हैं। तो यहाँ की जो स्क्विरल्स हैं, गिलहरी, और जो लंगूर हैं वो मस्ती करने के लिए क्या करते हैं ना, फ्रूट को थोड़ा खाते हैं, पार्शली ईटन मतलब थोड़ा बहुत खाया हुआ जो फल है, और फिर उसको जोर से पानी में ऊपर से फेंकते हैं। क्यों फेंकते हैं? क्योंकि इनको जैसे ही वो आप किसी भी चीज़ को पानी में फेंको तो एक छपाक करके आवाज़ आती है ना, जिसे स्प्लैश कहते हैं, तो वो उनको सुनना बड़ा पसंद है। साथ ही साथ आप कोई भी चीज़ पानी में फेंको तो ऐसी वेव्स बनने लगती है, जैसे कोई भी चीज़ फेंकोगे तो ऐसे गोल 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 चीज़ें बनने लगती है, उसको रिपल इफेक्ट कहते हैं, उसे वेव्स कहते हैं, ठीक है। तो वैसी वेव्स बनती है पानी में तो उनको बहुत मजा आता है, किसको? स्क्विरल और लंगूर्स को। तो इसीलिए आधा फ्रूट खाते हैं, आधा पानी में फेंक देते हैं। Elephants enjoy being bathed and scrubbed in the river by their mahouts. और एलिफेंट्स जो हैं वो अपने माहुट्स, माहुट्स कौन होते हैं? जो, अ, हाथी का ध्यान रखते हैं, उसकी सफाई करते हैं, ठीक है ना। आपने कभी देखा भी होगा जो हाथी के साथ होते हैं ना, जब सवारी वगैरह कराते हैं, उन्हें माहुत कहा जाता है। तो वो जो है हाथियों को, अ, एलिफेंट्स को जब भी नहला रहे होते हैं, उन्हें स्क्रब कर रहे होते हैं, अच्छे से नहला रहे होते हैं, तो उन्हें बड़ा मजा आता है। मतलब ये चीज़ आपको वहाँ देखने को मिलेगी। आप कभी Coorg जाएं अगर और वाइल्ड लाइफ पूरी देखें तो आपको डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों का एक्सपीरियंस होगा। आपको दिखेगी महासीर फिश बहुत ज़्यादा है पानी में, आपको किंगफिशर बर्ड देखने को मिलेगी, you will see squirrels and langurs जो ऐसी मस्ती कर रहे हैं, फिर आपको एलिफेंट्स दिखेंगे बहुत सारे जिन्हें बहुत ज़्यादा अच्छे से नहलाया जा रहा है बाय देयर माहुट्स। क्लियर? चलिए बहुत सारे वर्ड्स हैं, मीनिंग देख लीजिए। सबसे पहले अबाउंड है, एग्जिस्ट इन लार्ज नंबर्स और अमाउंट। अगर कोई भी चीज़ बहुत ज़्यादा संख्या में होती है तो आप अबाउंड वर्ड का यूज कर सकते हो, प्रचुर मात्रा में होना। दूसरा वर्ड है स्प्लैश। स्प्लैश मतलब वो जो छप छप आवाज आती है। So a sound made by something striking और फॉलिंग इनटू लिक्विड, that is छप छप जो आवाज है उसे स्प्लैश कहा जाता है। नेक्स्ट वर्ड पे आते हैं ripple effect, which is a small wave और series of waves on the surface of water caused by an object dropping into it. यानी पानी में जब आप कुछ फेंकते हो तो उस फेंकने की वजह से जो थोड़ी बहुत वेव्स या बहुत सारी तरंगे बनने लगती है उसे कहा जाता है लहर का बनना। That is what is ripple effect. Scrubbed यानी rub hard so as to clean them, typically with a brush and water. बहुत अच्छे से नहलाना, ठीक है, रब करते हुए, दैट इज अच्छे से सफाई करना है, स्क्रबिंग करना।
Mahouts is a person who works with rides and tends an elephant, यानी हाथी को अच्छे से you know ध्यान रखना, उसका सफाई करना, सवारी कराना, वो सब जो है माहुत करते हैं। सो, हाथी की सवारी प्रशिक्षक या देखभाल करने वाले को माहुत कहा जाता है। क्लियर? चलिए इसी को अब हिंदी में देखते हैं। कावेरी नदी Coorg की पहाड़ियों और जंगलों से अपना पानी प्राप्त करती है। महासीर मीठे पानी की एक बड़ी मछली इन पानी में प्रचुर मात्रा में पाई जाती है, यानी Coorg में जो पानी है वहां आपको महासीर बहुत ज्यादा नंबर में मिल जाएगी। किंगफिशर अपने शिकार को पकड़ने के लिए गोता लगाते हैं, जबकि गिलहरी और लंगूर आंशिक रूप से खाए गए फलों को पानी में गिरा देते हैं। क्यों गिरा देते हैं? क्योंकि उन्हें छींटे का आनंद लेने की शरारत और साफ पानी में लहर प्रभाव को देखना होता है, तो वो देखने के लिए ऐसा वो करते हैं। हाथियों को अपने महावतों द्वारा नदी में नहलवाना और साफ कराने में बहुत ज़्यादा मज़ा आता है और ये चीज़ भी आप देख पाओगे। तो ये तो हो गया वाइल्ड लाइफ के बारे में। अभी और भी चीज़ें हैं, फटाफट से पढ़ते हैं और क्या-क्या सरप्राइजेस हैं Coorg में। Clear? Okay. The most laid back individuals become converts to the life of high energy adventure with river rafting, canoeing, rappelling, rock climbing and mountain biking. तो भाई अभी तक हम बात कर रहे थे कि Coorg कितना ब्यूटीफुल है, चलो ठीक है वो हो गया डन। Coorg में क्या-क्या पाया जाता है, चलो वो भी डन। देन उसके बाद यहाँ के लोग कैसे हैं वो भी पढ़ लिया हमने, और फिर हमने यहाँ के वाइल्ड लाइफ क्रीचर्स के बारे में पढ़ लिया। अब बारी आती है, अगर आप Coorg जाते हो तो सिर्फ इसीलिए जाओगे क्या क्योंकि ये बहुत खूबसूरत जगह आप देख के बस आ जाओगे? नहीं, यहाँ पर आपको करने को बन-, मिलते हैं बहुत सारे एडवेंचर स्पॉट्स। तो अगर कोई बहुत ज़्यादा लेड बैक इंडिविजुअल भी होता है ना, जैसे बहुत आलसी वाले लोग नहीं होते, आलस वाले, आलसी वाले क्या होता है, आलस से भरे हुए लोग नहीं होते जो बिल्कुल हाँ ठीक है क्या है बस बैठे रहना एक जगह पे, बिंज वॉच करना है, that is बहुत ही ज़्यादा आलसी टाइप के, बहुत कम एनर्जी वाले जो लोग होते हैं, वो भी अगर Coorg जाएंगे ना तो वो भी एकदम हाईली एनर्जेटिक टाइप के लोगों में चेंज हो जाएंगे, क्योंकि यहाँ पे मिलते हैं बहुत सारे एडवेंचर एक्टिविटीज़ आपको करने के लिए, जैसे कि रिवर राफ्टिंग, जैसे canoeing, rappelling, rock climbing, mountain biking. क्या होता है ये सब अभी पढ़ेंगे, ठीक है, एक एक करके। Numerous walking trails in this region are a favourite with trekkers. अब जो ट्रैकिंग करते हैं उनको पता होगा कि पूरा you know जितने भी पाथवेज होते हैं अगर वो बहुत अच्छे हों तो ट्रैकिंग का मज़ा ही अलग हो जाता है। आ, और ऐसे ही जो ट्रेल्स हैं या पाथवेज हैं वो Coorg में बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं, जो ट्रैकर्स के लिए बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होंगे। तो अगर कोई ट्रैकिंग करना पसंद करता है तो उनके लिए बहुत ब्यूटीफुल पाथवेज होते हैं जिससे वो पूरा ट्रैक वगैरह कर सकते हैं। जिनको एक्टिविटीज़ करना पसंद है वो एक्टिविटीज़ कर सकते हैं। तो ले देके यहाँ पर हाई एनर्जी में आप कन्वर्ट हो जाते हो अगर आप बहुत ज़्यादा लेड बैक टाइप के भी इंडिविजुअल हो तो। क्लियर? फटाफट से वर्ड्स का मीनिंग देखते हैं। सबसे पहले आते हैं लेड बैक पे। Laid back means relaxed, not in a hurry. Like जो बहुत ही शांत चित्त रहते हैं, जो बहुत ही लाइक लेजी रहते हैं, कुछ भी बिल्कुल ऐसा स्पीड टाइप का कुछ नहीं होता, वो लोग भी किस में चेंज आते हैं, बहुत ही ज़्यादा एनर्जेटिक इंडिविजुअल्स में। क्यों? क्योंकि वहाँ होती है activities like river rafting. River rafting क्या होता है?
Travelling in a river in a raft. अब राफ्ट क्या है? A floating platform made by tying planks together. तो लकड़ी के जो प्लैंक्स होते हैं ना, उसको एक साथ बांध कर एक राफ्ट टाइप का यानी बनाया जाता है और उस पर खड़े होकर पानी में पूरे तरीके से सैर करते हैं, उसे रिवर राफ्टिंग कहते हैं। तो डेफिनेटली सुनने में ही बहुत मज़ेदार लग रहा है और इसमें आपको एनर्जी चाहिए, आपको इंटरेस्ट भी चाहिए, तो आप लेड बैक जो बहुत इंडिविजुअल्स होते हैं उससे आप बहुत ज़्यादा हाई एनर्जेटिक में कन्वर्ट हो जाते हो, लाइक एक्टिविटी अगर आप करते हो जैसे कि रिवर राफ्टिंग। सो रोमांचकारी गतिविधि जिसमें ऊंची नीची लहरों से एक छोटी सी नाव में जूझने का अनुभव होता है। लाइक आप लहरों पे जूझते हो, कभी देखा होगा आपने। चाहिए तो आप कभी रिवर राफ्टिंग, कैनोइंग, इन सबके वीडियोस देख लेना छोटे मोटे, ताकि आपको क्लियर हो कि अच्छा ठीक है ये ऐसी एक्टिविटी होती है। ठीक है, डन। नेक्स्ट आते हैं कैनोइंग पे। कैनोए जो है ना वो एक तरीके की बोट को बोलते हैं। So canoeing is travelling in a river in a canoe. And what is a canoe? A large narrow boat, बहुत बड़ी सी और बहुत ऐसी पतली सी सुकड़ी सी बोट होती है। अभी यहाँ पर है नहीं उसका इमेज, राइट। सो आप कैनोए का इमेज देख लेना। उस नाव में बैठ के जब करते हैं ना पानी में ट्रैवल, उसे कहते हैं कैनोइंग। सो प्रकाश सक्रिय नाव पर चढ़ने का खेल या गतिविधि, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं rappelling, going down a cliff by sliding down a rope, यानी इस तरीके से ये रस्सी की मदद से आप पूरा क्लाइंबिंग कर रहे हो एंड एवरीथिंग, उसे रैपलिंग कहते हैं। सो रस्सी से फिसलकर चट्टान से नीचे उतरना इज रैपलिंग। डन। नेक्स्ट आते हैं कौन सी एक्टिविटी पे, mountain rocket sorry rock climbing. Rock climbing खुद बोल रहा है आप चट्टानों पे क्लाइंब करोगे, ठीक है। The sport और activity of climbing rock faces specially with the aid of ropes and special equipments. अब यहाँ पे आपको स्पेशल इक्विपमेंट्स चाहिए होते हैं, ऑब्वियसली आप ऐसे नहीं बिल्कुल चढ़ के चले जाओगे, ठीक है। आपको रस्सी कुछ कुछ चीज़ें लगाकर फिर आप चढ़ने की कोशिश करते हैं रॉक पे, उसे रॉक क्लाइंबिंग कहते हैं। तो रस्सियों आदि से चट्टानों और पहाड़ों पर चढ़ने का खेल इज रॉक क्लाइंबिंग। नेक्स्ट आते हैं माउंटेन बाइकिंग, जो आप देख सकते हो इस तरीके की बाइक्स टाइप की होती है माउंटेन पे जो चलती है, आप इससे पूरा चलते हो और बहुत ही इंटरेस्टिंग होता है ये। So sport of riding bicycles off road, मतलब रोड पे नहीं चला रहे हो नॉर्मल, आप ऐसे हिल्स पे चला रहे हो। ओवर रफ टेराइन, बहुत ही रफ सा सरफेस होता है, usually using specially design mountain bikes. So special mountain bikes आती हैं, वही चला सकते हो यहाँ पे। माउंटेन बाइक चलाने का खेल या गतिविधि इज माउंटेन बाइकिंग। नेक्स्ट आते हैं ट्रेल्स पे। ट्रेल्स का मतलब होता है पाथ्स क्रिएटेड बाय वॉकिंग, यानी चलने के जो पाथवेज होते हैं ना, हर रास्ता, उसे आप क्या कहते हैं, ट्रेल्स। क्लियर? चलिए अब इसी को हिंदी में देखते हैं। So river rafting, canoeing, rappelling, rock climbing और माउंटेन बाइकिंग के साथ सबसे शांत व्यक्ति भी उच्च ऊर्जा साहसिक जीवन में परिवर्तित हो जाते हैं। इस क्षेत्र में कई पैदल मार्ग ट्रैकर्स के पसंदीदा हैं। तो आपके पास बहुत सारी एक्टिविटीज भी है करने के लिए, अपार्ट फ्रॉम जो भी हमने पढ़ा है, इसके अलावा जो भी हमने अभी तक पढ़ा, आपको क्या मिलती है, बहुत सारी एक्टिविटीज थी। तो Coorg में बहुत कुछ है, अभी भी खत्म नहीं हुआ है, अभी भी बहुत सारे सरप्राइजेस हैं। तो आगे बढ़ते हैं Coorg में और क्या आपको देखने को मिलता है। So birds, bees and butterflies are there to give you company. तो अगर आप जाकर वहां पर ऐसे ये सारी एक्टिविटीज कर रहे हो तो आप अकेले नहीं होते हो, आपका साथ देने के लिए पता है कौन होते हैं? बर्ड्स, बीज एंड बटरफ्लाईज। यानी यहाँ पर बहुत सारी प्यारे प्यारे पक्षी, बटरफ्लाईज, बहुत सारी बीज आपको दिखेंगी, यानी वाइल्ड लाइफ तो यहाँ पर बहुत सुपर्ब है। Also, macaques, Malabar squirrels, langurs and slender loris keep a watchful eye from the tree canopy. अब यहाँ पे कई जानवर भी आपको देखने को मिलेंगे, जैसे macaques, Malabar squirrels, langur, slender loris, ये सब ऐसे होता है ना कि पेड़ पे ना आपको ऐसे पेड़ का जो छाया बनाता है ना, तो कैनोपी मैंने आपको बताया था, उसके पीछे से ऐसा लगेगा कि आप पे ना एक नजर गड़ाए बैठे हुए हैं ये सारे जानवर। तो वॉचफुल आई यानी कि आपको बहुत ज्यादा you know watch कर रहे हैं, like a watchman. I do however prefer to step aside for wild elephants. यहाँ पर कौन लिख रहा है ये? अ, लोकेश एब्रल। तो लोकेश एब्रल यानी ऑथर कहते हैं कि अगर मुझे वहाँ पर कोई जंगली हाथी दिख जाते हैं, वाइल्ड एलिफेंट्स दिख जाते हैं, तो मैं थोड़ा साइड में हो जाता हूँ, लाइक चले जाएं। मे बी या तो ऑथर को उनसे डर लगता है, मे बी और कोई रीजन है, तो जब भी वाइल्ड एनिमल्स आते हैं तो उनको लगता है कि मैं थोड़ा साइड में हो जाता हूँ। The climb to the Brahmagiri Hills brings you into a panoramic view of the entire misty landscape of Coorg. Also यहाँ पर आप जब ब्रह्मगिरी हिल्स हैं यहाँ पर जब आप उन पे चढ़ के जाते हो और आप टॉप मोस्ट पॉइंट पे पहुंच जाते हो तो आपको वहाँ का जो पूरा धुंध से भरा जो लैंडस्केप है, जो खूबसूरत सा व्यू है, वो देखने को मिलता है। अब होता क्या है ना, जब हम जैसे अगर मेरे हाथ में सपोज अगर ये फोन है तो मैं इस तरीके से क्लिक कर रही हूँ तो इतना व्यू आएगा, राइट। बट जब मैं टेढ़ा कर देती हूँ ना तो ये जो पूरा व्यू है ये पैनोरामिक व्यू कहलाता है, ठीक है। यानी वाइड आपको व्यू मिलता है किसका, एक बहुत ही खूबसूरत धुंध से भरा पड़ा जो लैंडस्केप है उसका। कब? जब आप ब्रह्मगिरी हिल्स पे चढ़कर जाते हो। तो ये नाम ध्यान में रखना है। चलिए फटाफट से वर्ड देखते हैं। वॉचफुल आई, वॉच केयरफुली यानी ध्यान से देखना। तो आप पे कोई ध्यान से ना नजर लगाए बैठा हुआ है और वो कौन हो सकते हैं ये सारे animals, macaques, Malabar squirrels, langurs and slender loris. Canopy क्या है? The upper most branches of the trees in a forest, जो ऊपर की पूरी पूरी ब्रांचेस होती हैं, अभी मैं थोड़ी देर पहले ड्रॉ कर रहा था मैंने, तो that is what is canopy, यानी कि छत्र, जो छत्र छाया होती है पेड़ की, that is a canopy. Clear? Okay, next आते हैं पैनोरामिक व्यू पे, view of a wide area of land, यानी पूरा वाइड सा जो व्यू होगा ना उसे पैनोरामिक कहते हैं, जिसे सर्वदर्शी दृश्य कह सकते हो। मिस्टी क्या है? Full of covered with और अकम्पनीड बाय मिस्ट, यहाँ तो पूरी तरीके से ढका हुआ है, पूरी तरीके से कवर्ड हो धुंध से, यानी धुंधला जो होता है उसे मिस्टी कहते हैं। वैसे भी ऐसी जगहों पे आप जाते हैं ना, जैसे आप ऊटी चले जाएं, आप इधर चले जाएं, Coorg, वेस्ट, इन जगहों पे ना आप जैसे जैसे ऊपर क्लाइंब करके जाते हो आपको धुंध ही धुंध दिखता है, ऐसा लगता है कि बादल हमारे इधर ही आ रहे चलकर, इतना खूबसूरत व्यू होता है। नेक्स्ट आ जाते हैं इसके हिंदी पे। पक्षी, मधुमक्खियां और तितलियां आपका साथ देने के लिए यहाँ पर मौजूद होती हैं। मकाक, मालाबार गिलहरी, लंगूर और पतला लॉरिस पेड़ की छतरी से सतर्क नजर आप पर रखते हैं, मतलब आपको यहाँ पर दिख जाएंगे ये लोग आपको देखते हुए। तो इस तरीके से यहाँ ऑथर ने इंटरेस्टिंग उसको बनाया। हालांकि मैं जंगली हाथियों से अलग हट जाना पसंद करता हूँ, कौन ऐसा लेखक कहते हैं। ब्रह्मगिरी पहाड़ियों की चढ़ाई आपको Coorg के पूरे धुंध भरे परिदृश्य के मनोरम दृश्य में ले जाती है। तो आप अगर पूरा एक खूबसूरत सा मनोरम मन को you know मोह लेने वाला दृश्य देखना चाहते हो, वो भी बहुत ही वाइड एरिया का, आप यहाँ पर जाकर ब्रह्मगिरी हिल्स पे क्लाइंब करके पहुंच जाइए, तो वहां से आपको Coorg का बहुत ही खूबसूरत सा व्यू देखने को मिलेगा। Done, okay. A walk across, अब आगे भी और भी चीजें वो पढ़ते हैं, तो ब्रह्मगिरी हिल्स याद रहेंगी। नेक्स्ट पढ़ते हैं जो आपको नाम ध्यान में रखना है। A walk across the rope bridge leads to the 64 acre island of Nisargadhama. यानी कि आप एक रोप ब्रिज है, जब आप उस पर चढ़ के जाएंगे ना, चल के जाएंगे, तो आप एक 64 एकड़ के आइलैंड पे पहुंच जाएंगे और वो आइलैंड का नाम है निसारगंधामा। तो ब्रह्मगिरी हिल्स ध्यान में रखा नाम, अब निसारगंधामा नाम ध्यान में रखो, जो कि एक आइलैंड है 64 एकड़ का। Running into Buddhist monks from India's largest Tibetan settlement at nearby Bylakuppe is a bonus. अब यहाँ पर एक जगह है बाइलकूप, बाइलकूप के पास पड़ता है भारत का सबसे बड़ा तिब्बती सेटलमेंट, ठीक है। और अगर वहां आप पहुंचते हो तो आपको मिलेंगे वहां बहुत सारे बुद्धिस्ट मॉन्क्स, इन्हें कहा जाता है बुद्धिस्ट मॉन्क्स। तो आप यहाँ पर इनसे टकराएंगे, इनसे बात करेंगे, जानेंगे जो कुछ भी। ये क्या है, ये एक और बोनस है, यानी आपको इतना अच्छा अच्छा सब कुछ मिल रहा था, एक और प्रॉफिट है Coorg you know visit करने का, कि आप यहाँ पर इंडिया के सबसे बड़े तिब्बती सेटलमेंट को देख पाएंगे जो बायलाकूप के पास है। The monks in red, ochre and yellow robes are amongst the many surprises that wait to be discovered by visitors searching for the heart and soul of India right there in Coorg. तो आप जैसे यहाँ पहुंचते हैं तो आपको मॉन्क्स दिखते हैं, बुद्धिस्ट मॉन्क्स, जो कि you know red या ओकरे गेरुए रंग का या फिर you know yellowish colour के रोप्स पहने होते हैं, अलग अलग कलर के आपको यहाँ पे मिलेंगे ये लोग कपड़े पहने हुए। और आप जब यहाँ पर इनसे मिलते हैं ना तो आपको इतने सरप्राइजेस पता ही चल गए Coorg के, उनमें से एक और सरप्राइज ये है जब आप यहाँ पहुंचते हो और इन मॉन्क्स से मिलते हो और यहाँ का सब कुछ you know देखते हो जो भी सेटलमेंट है। तो ये जो है, अगर कोई भी कोई भी पर्सन इंडिया के हार्ट और सोल की तलाश में है, यानी दिल और आत्मा की तलाश में है अगर इंडिया की, तो डेफिनेटली वो सही जगह है। वो क्या है? Coorg. यानी Coorg इतनी खूबसूरत है कि इसको heart and soul of India कहा गया, ठीक है। तो ये पैराग्राफ I hope clear हो गया है कि एक रोप ब्रिज है जिसपे चलकर आप जाते हो तो आपको एक 64 एकड़ आइलैंड निसारगंधामा देखने को मिलता है। यहाँ से आप आगे बढ़ेंगे तो आपको बाइलोकूप के पास एक दुनिया, इंडिया का, दुनिया का नहीं, इंडिया का सबसे बड़ा तिब्बती सेटलमेंट मिलेगा, जहां पर आप बुद्धिस्ट मॉन्क्स वगैरह से मिल पाओगे। ये मॉन्क्स आपको या तो ऑरेंज या फिर येलो, सॉरी रेड या ओकरे या येलो कलर के रोब्स में आपको मिलेंगे, और जो भी इंडिया के हार्ट और सोल को ढूंढ रहा है वो Coorg में जरूर जाए। डन। चलिए अब इसी को हिंदी में देखते हैं। रोप ब्रिज पर चलकर 64 एकड़ का द्वीप निसारगंधामा आ जाता है। बायलाकूप के पास भारत की सबसे बड़ी तिब्बती बस्ती में बौद्ध भिक्षु जो होते हैं, जो मॉन्क होते हैं, उनसे मिलना एक अधिलाभ है। अधिलाभ क्या होता है? एक और लाभ, यानी बोनस।
भिक्षु लाल, गेरू और पीले वस्त्रों में भारत के दिल और आत्मा की खोज करने वाले आगंतुकों या फिर आप कह सकते हो पर्यटक, ठीक है, द्वारा यहाँ Coorg में खोजे जाने वाले कई आश्रमों में से एक है। यानी अगर कोई भी हार्ट और सोल ढूंढ रहा है इंडिया का, वो Coorg जाए। Coorg में आपको कई सरप्राइजेस मिलेंगे और उनमें से एक सरप्राइज जो आपका वेट कर रहा है वो है यहाँ की जो तिब्बती सेटलमेंट है, जो बस्ती है और यहाँ के जो मॉन्क्स हैं। तो ले देखिए Coorg में सब कुछ आपको मिल गया। Coorg एक बहुत ही खूबसूरत जगह है, मैसूर और मैंगलोर के कोस्टल टाउन के बीच में सिचुएटेड है। फिर ये है सबसे, अ, you know बहुत ही जाने मानी, अ, डिस्ट्रिक्ट जहाँ आपको मिलते हैं बहुत सारे कॉफ़ी प्लांटेशंस, बहुत सारे एवरग्रीन रेन फॉरेस्ट, 30% कवर करते हैं यहाँ के एरिया का। ऑल्सो आपको यहाँ पे बहुत सारे स्पाइसेस मिल जाएंगे। एंड then आपको मिलता है यहाँ के लोगों के बारे में जानने के लिए कि यहाँ के लोग बड़े बहादुर हैं, ब्रेव हैं, बहुत हॉस्पिटेबल हैं, यानी इनकी जो अतिथि सम्मान है वो बहुत ज़्यादा जाना जाता है। साथ ही साथ Coorg रेजिमेंट जो है वो जितनी भी रेजिमेंट्स हैं इंडिया की उनमें से एक है जिसे सबसे ज़्यादा पुरस्कार मिले हैं। साथ ही साथ इसके जो इंडियन आर्मी के पहले चीफ थे वो भी कुर्गी थे, कौन? Cariappa. Also you get to know about different different adventure activities. आपको इतनी सारी एडवेंचर एक्टिविटीज़ यहाँ पे देखने को मिलती है, वाइल्ड लाइफ क्रीचर्स देखने को मिलते हैं। ऑल्सो आपको यहाँ का जो सरप्राइजेज हैं वो पता चल गए हैं, right? Nisargadhama, then you have the rope bridge etcetera etcetera, जहाँ से आप बहुत सारे से-, जो सरप्राइजेज हैं Coorg के वो देख सकते हो। सो डेफिनेटली Coorg इतना सुंदर है कि इसे डेफिनेटली सही कहा है कि ये एक हेवन है या पीस ऑफ हेवन है that is drifted from the kingdom of God. And definitely if you get a chance do visit Coorg. Done, okay. चलिए, सो इस तरीके से हम जो चैप्टर है Coorg, थोड़ा सा चैप्टर है बट बहुत सारे फैक्ट्स हैं, ठीक है, तो सब ध्यान में रखना प्लीज। ब्रह्मगिरी हिल्स और निसर्गधामा, बाइलकूप, इनमें कंफ्यूज मत हो जाना कब कहाँ कौन सा नाम आने वाला है। साथ ही साथ कहाँ पे क्या लोकेटेड है, सारे वर्ड्स का मतलब क्या है, सब मैंने कोशिश की आपको एक्सप्लेन करने की। तो आप भी प्लीज प्रैक्टिस करना इन सब वर्ड्स की, ताकि कुछ भी ऐसा ना हो जो आपको बाद में you know as a confusing state लगे। डन, ओके। चलिए, सो चैप्टर के डिटेल एक्सप्लेनेशन को हमने खत्म कर लिया है, बट अब बारी आती है वेबसाइट के बारे में जानकारी प्राप्त करने की। सो देखिए, आपने जैसे ये वीडियो देखा वैसे ही अगर आप बाकी के वीडियोस को बहुत आसानी से देखना चाहते हो, आप क्या करो, सीधे सीधे जाके गूगल पे टाइप कर दो magnet brains डॉट कॉम और आप वेबसाइट को ओपन कर लीजिए। जैसे ही ओपन करेंगे आपकी आंखों के सामने बहुत सारे कोर्सेज आ जाएंगे जिनको क्लिक कर कर आप उसके रिस्पेक्टिव सब्जेक्ट्स को देख सकते हो। जैसे कि आपको अगर इंग्लिश मीडियम का पूरा करिकुलम देखना है, आप क्लिक कीजिए, आपको क्लासेस मिलेंगी। आप किंडरगार्टन से लेके क्लास ट्वेल्थ तक का कोई भी क्लास के स्टूडेंट है या आप किसी को जानते हैं जो किसी भी क्लास का स्टूडेंट है, प्लीज उन्हें बताइए, वो क्लिक कर कर सीधे सीधे सब्जेक्ट्स और वीडियोस तक पहुंच सकते हैं। वैसे ही सेम चीज हिंदी मीडियम पे लागू होती है। हिंदी मीडियम पे क्लिक करेंगे, आपको सारे कोर्सेज, इवन up board का अलग से कोर्स अवेलेबल है, आप क्लिक कीजिए, आपको वीडियोस मिल जाएंगे। देन अगर आप स्पोकन इंग्लिश कोर्स ज्वाइन करते हो, यानी ज्वाइन किया, आपको कोई पेमेंट नहीं करना है, बस जाके क्लिक करना है, फ्री में पढ़ सकते हो सब कुछ। तो आप स्पोकन इंग्लिश पे क्लिक करेंगे तो आपको क्लासेस मिलेंगी, डिफरेंट वीडियोस मिलेंगे, जिससे आप अपने इंग्लिश का लेवल डेफिनेटली बहुत अच्छे से बढ़ा सकते हो। साथ ही साथ एन टी एस सी ओलंपियाड पे क्लिक करेंगे, आपको ऐसे टॉपिक्स मिलेंगे जो आपके ज्ञान को बढ़ाएंगे, आपका जनरल नॉलेज बढ़ सकता है इससे, बिकॉज आपको आई जी के ओ करके इंटरनेशनल जनरल नॉलेज ओलंपियाड भी पढ़ाया जाता है। तो अगर और कुछ नहीं तो कम से कम जीके पढ़ लो ताकि आपको और एक्स्ट्रा नॉलेज मिले।
ऑल्सो आपके पास डिफरेंट कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की लिस्ट है जिनमें से आपको जो भी पढ़ना है आप एक बार क्लिक करके उनके वीडियोस देख लीजिए। सो सपोज आपने डिसाइड किया कि मुझे इंग्लिश मीडियम पढ़ना है, आप क्लिक कीजिए। जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने सारी क्लासेस आएंगी, उस क्लास पे क्लिक कीजिए जिसके सब्जेक्ट्स आपको देखना है। सपोज आपने क्लिक किया क्लास 10th पे, आपको मिल जाएंगे सारे सब्जेक्ट्स। आपको अगर पढ़ना है इंग्लिश, आप स्क्रोल कीजिए, आपको इंग्लिश दिख जाएगा, क्लिक कीजिए, उससे रिलेटेड आपको मिलेंगे सारे चैप्टर्स, जैसे कि आपको सारे यूनिट्स वगैरह डिस्प्ले हो जाएंगे। And click on the unit जिसका वीडियो आपको देखना है। सपोज आपको देखना है लेटर टू गॉड, यूनिट 1 पे क्लिक करो, वीडियो जो है लेटर टू गॉड का प्ले होना स्टार्ट हो जाएगा। सो इतना आसान होता है वीडियोस तक पहुंचना। बस एक चीज़ करनी है कि magnet brains dot com visit करना है ताकि आप अपना समय भी बचाओ और आप डिफरेंट चीज़ें पढ़ भी पाओ। सो एक बार जाके विजिट जरूर करना। क्लियर? ओके, चलिए। सो इस तरीके से हम आ चुके हैं आज के डिस्कशन के एंड में, यानी कि हमने बात कर लिया है डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन ऑफ coorg का। Now we are done with the explanation, but इसको समराइज करना बनता है और इसी चीज़ के लिए हम मिलेंगे बहुत जल्द अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक खुद का सबका ध्यान रखिए। Thank you so much for watching. Bye.